असलाम लेकुम कैसे हैं आप लोग और में करते हूं सब लोग ठीक होंगे अभी यासमीन सिस्टर का मेंसेज आया कि आपकी तबिक कैसी हैसल में मैंने जो लास्ट वीडियो लगाई थी वे चिकिन गुलिया के हवाले से लगाई थी के बहुत ज्यादा चल रहा है कराची में बहुत सारे लोग इसकी लपेट में हैं और क्या है समझ में नहीं आ रहा कि आया वाकरी मच्छर के बाइट करने से हो रहा है या किस वजा से हो रहा है और मुझे हुआ बारा को शदीद तेज बुखार के साथ तीन दिन तीन रातें बुखार था और फिर एंटीबाटिक ल और टीन देशा जोएंट पैंट इस सबसे ज़ादा इफक्ट हुए और यह राइट साइड वाली मेरी लेग है और पैर है वो फूजा चुके हैं दोनों और शूजन के हजासे में जमीन वर पैर नहीं रख पाती और शदीद पैंट है मुझे पैंटलर्स नहीं लेनी चाहि चल रही होती है लेकिन फिर भी जब तक पैन के लड़ नहीं लेती तो फिर तो मतलब बर्दाश से बाहर पैन होता है इतना सिवेर और इतना शदीद ज्वाइंट पैन है अफिस इसलिए आ रही हूँ क्योंके पेकन रॉप लगा है लगा शुकर है वो लेफ्ट के पास से गाड़ी ठाती है और यहां ऑफिस के गेट पर गाड़ी छोड़ती है तो थोड़ा सा मंटका मंटका के जैसे भी करते हैं आज आतीम गुजारे इतनी सारी चुटियां भी न कि अभी तक जिन जिन को हुआ है कोई भी ठीक नहीं हुआ और मेरा इम्यून सिस्टम तो वैसे इतना वीक था जार है कि मोपेशिंट हूं मैं तो मैं सोच रहा हूं फिर से अपाइंटमेंट को अपने अंकॉलिजिस्ट की उसको दिखा हूं उससे डिसकस करूं कि एक पहनी तेस्ट है जो सब इसी का होता है हो सकते उसमें शो होता हूं लेकिन वह वाला टेस्ट को तरवा भी नहीं रहा भी नहीं रहा है तो यह इतना सिवेर और इतना शदीद जो जोएंट पैन है वह अभी सोचें कि मैं 24 दिन 25 दिन हो गए मुझे और मुझे कोई जीरो अभी तक मेरी रिकावरी है मेरी मुन खुछार भी आरहें सर में दर्द भी है wikness भी है मुझा में करवा हो Investor में पैंट पाती है मुबाल कि अभी अभी उठाया हो है तो समझ से बाहर आपने कभी सुना या आपके पास कोई ऐसा जिसको चिकिन गुनिया हुआ उसनी क्या किया तो मुझे कमेंट सेक्शिंस में जरूर बताएगा और बस मैंने सूचा सब्रुप परिशान हो रहे हुगे तो मैं थोड़ी से अपडेट दे रहे तो हूँ अपनी हज़स्ट्रावाले से अजान स्टार्ट होगी अपने बहुत सकते हैं